नमस्कार, Raj Tak News चैनल में आपका स्वागत है। हमारे साथ शोषित समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Babu Lal Rajbhar जी जुड़ चुके हैं। जो हल्दीरामपुर बलिया में घटना हुई थी उसका अपडेट लेकर बताइए Babu Lal Rajbhar जी, अब तक अपडेट क्या है इस खबर में?
मैं जो जो दर्शक हम हैं देखेंगे उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और रही बात हल्दीरामपुर घटना की, तो जैसा कि एक बार पहले मैं बताया था कि घटना की शुरुआत छेड़खानी से स्टार्ट हुआ था, जिसके थाने पे तहरीर बदल करके केवल मारपाट मारपीट की घटना को दिखाया गया है। हम आपको बता देना चाहते हैं कि आपके प्रयास से और बड़े बुजुर्गों के स्नेह सहयोग आशीर्वाद से इस घटना ने नया मोड़ लेते हुए जो घटना की वास्तविकता है उस तक पहुंच गया है। और परसों परसों सी ओ रसना घटा है और जिस बच्ची के साथ छेड़खानी हुआ है उनको थाने में बुला करके आ, उनका बयान दर्ज कराए हैं।
जी
और कल पाँच तारीख को थाने के तरफ से पीड़ित परिवार को कहा गया है कि आपको कोर्ट में जाकर के एक सौ चौसठ के अंतर्गत अपना बयान दर्ज कराना है, पीड़ित पीड़ित परिवार का होगा। तो अब यह लग रहा है या लग नहीं रहा है, दिख रहा है कि यह जो घटना की जो वास्तविकता थी, जिसे उस शारदा देवी के लड़की जो पांच बजे शौच के लिए गई थी उसके साथ पहले छेड़खानी हुई, उसे जबरन पकड़ा गया बलात्कार के नियत से, रेप करने के नियत से, और फिर ये जमीनी विवाद को दिखा करके केवल मारपीट की धारा, मारपीट को कन्वर्ट करके तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह का धारा मुकदमा के दर्ज हुआ। लेकिन अब इसमें जो सच्चाई है वो सच्चाई सबके सामने आ रही है और यह निश्चित रूप से यह हल्दीरामपुर की घटना पूरे राजभर समाज की जीत है, विशेष रूप से आपकी जीत है कि आपने इस घटना को इतना अपने चैनल से बनाया कि साइट पर ट्विटर हो, फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम हो, सभी सोशल साइटों पर यह इतना घटना का वो चर्चा हुआ है कि यह निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश सरकार तक और पुलिस विभाग के बड़े महकमे तक यह बात पहुंची है और थाने पर दबाव बनाया गया है ऊपर के अधिकारियों तक कि इसकी जो वास्तविकता है उस वास्तविकता के तहत आप मुकदमा दर्ज करें। उसी के तहत कल बलिया जनपद में भी माननीय न्यायालय के समक्ष एक सौ चौसठ के अंतर्गत बयान दर्ज होगा। जी
अब तक राजभर समाज के कितने लीडर पहुंचे वहां उस पीड़िता को हेल्प करने के लिए आपके हिसाब से?
देखिए मदन भाई, आप भी राजभर समाज से आते हैं, हम भी राजभर समाज से आते हैं। पहले क्या था कि आज तक, आज चार सितंबर सितंबर है, यह घटना घटी है पांच तारीख को, मतलब कि एक माह आज कंप्लीट हो गया है। और मैं राजभर समाज होने के नाते बड़ा पीड़ा होती है कि उस पीड़ित पीड़ित परिवार तक, उस महिला तक आज तक मेरे अलावा वह उसके दरवाजे पर कोई पुछार तक भी नहीं करने गया है। सबसे बड़ी दुर्भाग्य यह है कि जिसे राजभर समाज का मसीहा बताया जाता है कि एक तारीख को इस राजभर समाज के मसीहा, जो अपने आप को मसीहा मानते हैं, महाराजा सुहेल देव राजभर के इकलौते वंशज अपने आप को मानते हैं, परम आदरणीय माननीय ओम प्रकाश राजभर जी लखनऊ से बिहार गए, बिहार में अपना कार्यक्रम किए और बिहार में कार्यक्रम करने के बाद यही बलिया जनपद में <clears throat> रतसण नगर पंचायत में दो अपने कार्यकर्ताओं के घर, एक विनीत सिंह जी हैं, उनके कोई मरे थे तो उनके घर जाकर के पुछार किए, और एक पवन सिंह है जो उनके कार्यकर्ता हैं और यहाँ के लगभग हमको लग रहा है कि टिकट के दौड़ में है नगर पंचायत के, तो वहाँ उनके घर पहली तारीख को उनकी बेटी का जन्मदिन था। पहली तारीख को उन्होंने उनके बेटी के जन्मदिन पर केक काटा है, उसकी वीडियो, उसका फोटो मैंने वायरल किया है, और वहाँ तमाम तरह का व्यंजनों का भोग लगा करके सीधे लखनऊ के तरफ मूव कर गए कर गए हैं। मात्र वहां से बीस किलोमीटर की दूरी पर उस पीड़िता का घर है, वह गांव है, वहां वो नहीं गए और सीधे चले गए। जैसे लग रहा है कि शारदा राजभर राजभर समाज से नहीं है, या शारदा राजभर का उन्होंने वोट नहीं लिया है, उनका से नोट नहीं लिया है। वो पीड़ित परिवार बता रहा है कि जब से ओम प्रकाश राजभर जी ने समाज में घूम घूम करके अपनी पार्टी बनाया, वह पीड़ित शारदा देवी भी उनके कई कई रैलियों में कई कई रैलियों में अपने पूरे परिवार के साथ लखनऊ की यात्रा भी की है और बनारस की भी है, और यहाँ सुखपुरा में जो बलिया में जो भी दो तीन रैलियां हुई हैं सब में वो गई है, सब में चंदा दी है। लेकिन उस परिवार के साथ इस तरह का दुर्भाग्य करना मेरे समझ से यह मानवता के प्रतीत नहीं है।
ये उम्मीद लगा के जाए कि पीड़िता को न्याय मिल जाएगा।
एकदम न्याय मिलना कंफर्म है। वो पहले जो एन सी आर दर्ज था वह एफ I R के रूप में कन्वर्ट कल के बाद हो जाएगा। उसी को उसी की सच्चाई को पता करने के लिए सी ओ साहब ने वहां दर्ज पीड़ित परिवार का, उस बच्ची का बयान दर्ज किए हैं। जज साहब भी यही बलिया में करेंगे। यह निश्चित रूप से यह आपकी लड़ाई है, ये पूरे राजभर समाज की लड़ाई है। पीड़िता को न्याय जरूर मिलेगा।
चलिए ठीक है, आप जानकारी दिए इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं कोशिश करूंगा कि अगला शुक्रवार तक शायद आप खुद बात कराएं पीड़िता से तो बहुत अच्छा होगा।
हम आ, आप हम कल कल पीड़ित पीड़ित परिवार कल बलिया न्यायालय में उपस्थित हो रही है। हम आप यदि चाहेंगे तो कल भी बात हो सकती है, और नहीं तो मैं वीडियो बना लूंगा, आप उसको अपलोड कर सकते हैं।
चलिए ठीक है, समय मिलेगा तो मैं जरूर आपसे संपर्क करूंगा। इतनी जानकारी दिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद।
जी नमस्कार।